नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सभी? अच्छे हैं? एक बार फिर से स्वागत करता हूं मैं प्रॉपर्टी गुरु चैनल में। मैं हूं आपका दोस्त प्रॉपर्टी गुरु और आज हम लेकर आए हैं डेढ़ सौ गज के plot, यानी कि छः मरला। इसको हमारे यहाँ लैंग्वेज में बोला जाता है छः मरला। और हम जानेंगे कि कौन सी ऐसी लोकेशंस है जहां आपको छः मरला, Hisar की कौन सी ऐसी लोकेशन है। आज हम Hisar की बात कर रहे हैं तो मैं Hisar के बारे में ही बताऊंगा। Hisar की कौन सी ऐसी लोकेशन है जहां छः मरला के plot आपको सबसे कम कीमत पे मिल सकते हैं। जी हाँ, सबसे कम कीमत पे आज के टाइम। वैसे तो प्रॉपर्टीज़ के रेट अप एंड डाउन चलते रहते हैं, तो मैं एक मोटा मोटा आइडिया देता हूं और मैं हर वीडियो में आपको ये बताता हूं कि दोस्तों जहां भी आप प्रॉपर्टी में इन्वेस्ट कर रहे हैं तो एक बार प्लीज़ उसके बारे में पूरी जानकारी ज़रूर ले लीजिएगा। जहाँ और हम कोशिश करते हैं कि जो ग्राउंड रियलिटी है वो आपको दे। और दूसरा ध्यान रखने वाली बात ये होती है कि जैसे जो आज फॉर एग्जांपल मैंने आज कोई प्रॉपर्टी का आपको रेट बताया तो आप ये मान के ना चले कि ये हमेशा यही रहता है। आप अगर इस वीडियो को तीन महीने बाद देख रहे हैं तो उस टाइम पे सिचुएशन अलग हो सकती है। और ये तो मैं थोड़ा सा मोटा मोटा आइडिया आपको दे सकता हूँ। जी हाँ दोस्तों, डेढ़ सौ गज़ के plot यानी कि छः मरला, छः मरला के plot सबसे कम कीमत पे हमें कौन सी लोकेशन पे मिल सकते हैं और किस sector में मिल सकते हैं। सेक्टर्स की हम बात करें तो आ, मैं आज इस वीडियो में आपको बताऊंगा sector 9-11 के बारे में। और sector 9-11 के अभी हम
अभी हम चलते हैं मैप के ऊपर। तो दोस्तों ये देख रहे हैं स्क्रीन के ऊपर आपके सामने मैप आ गया है। ये है sector 9-11 का मैप। और मैं बताना चाहूँगा कि आप मैप को देख सकते हैं, ये तोशाम रोड से 100 फीट चौड़ा सड़क आ रहा है sector के अंदर। और जो भी ये गुलाबी रंग की जो हम है, ये छः मरले की प्रॉपर्टीज होती हैं, छः मरले वाले प्लॉट्स हैं। जो ईस्टर्न क्षेत्र है इसका 9-11 का ईस्ट वाला लोकेशन, वही इसको उसी में उसी लोकेलिटी में ज़्यादातर प्लॉट्स हैं, वो छोटे वाले plot हैं, यानी कि डेढ़ सौ गज़ के। और ये सेंटर में आप देखेंगे कि इसमें कोई भी छोटे प्लॉट्स नहीं है। इस लोकेलिटी में सभी मोस्टली आपको बड़े प्लॉट्स ही देखने को मिलेंगे। ये बिल्कुल इसके जो अभी स्क्रीन पे आप देख रहे हैं, ये sector 9-11 का एक सेंटर वाला इलाका आ गया। और इसमें बड़े बड़े plot, ये जो बीच का मेन सड़क है 100 फीट चौड़ा सड़क जो आप देख रहे हैं, ये दिल्ली रोड को कनेक्ट करता है यहाँ से।
और इस सेक्टर की सबसे बड़ी खासियत यही है कि ये दिल्ली के कनेक्टिविटी में, और दूसरा अगर आपका कैंट साइड में या आपका दिल्ली साइड में या आपका इंडस्ट्रियल एरिया में कोई भी बिजनेस है तो उस पर्पज़ से ये सेक्टर बहुत ही आपके अनुकूल रहेगा, क्योंकि आपको पूरे शहर में कहीं भी नहीं जाना पड़ता। और अभी हम आपको ले चलते हैं जो छः मरले वाले प्लॉट्स हैं उनके ऊपर। ये जितने भी आप पिंक कलर वाले देख रहे हैं, गुलाबी रंग के, ये सारे के सारे छः मरले के प्लॉट्स हैं। और इसमें जितना आप वेस्ट में आते जाएंगे इस सेक्टर में, आप नीचे देख सकते हैं ये कंपास दिखाई दे रहा है साउथ वेस्ट नॉर्थ। जितना आप वेस्टर्न साइड में आएंगे उतने प्लॉट्स की कीमत यहाँ बढ़ती चली जाती है। तो दोस्तों ये नवंबर के एंड के रेट में आपको बता रहा हूँ, अप्रोक्सीमेट इस कॉस्ट पे आपको यहाँ प्रॉपर्टी मिल सकती है। बाकी आगे हो भी सकता है कि कम हो जाए या हो भी सकता है कि बढ़ जाए, उसके बारे में हम नहीं बता सकते। और ये जो आप जितना इसके ईस्ट में जाएंगे, ईस्ट साइड में क्या आएगा, ये आपका देखिए कि इंडस्ट्रियल एरिया लगता है। ये जो नीचे लिखा है एग्जिस्टिंग इंडस्ट्रीज़, इससे लगते हुए बिल्कुल ये जो आ, आप दो लाइन देख सकते हो गुलाबी रंग की, सबसे नीचे वाली दो लाइन जो लगातार है, इस लोकेलिटी में आपको सबसे कम रेट के ऊपर डेढ़ सौ गज का plot मिल सकता है। और ये जो साथ में रोड जा रहा है, ये आपका रोड कनेक्ट करता है Delhi road to south bypass. ये वाले प्लॉट्स हैं, ये जो आप देख रहे हैं बिल्कुल अभी सेंटर में, ये वाले प्लॉट्स हैं। इसमें सस्ते होने का नेगेटिव एस्पेक्ट ये है कि इसके नज़दीक में इंडस्ट्रीज़ लगती, लेकिन जिसका बजट कम है, जो सेक्टर में लेना चाहता है, तो वो ज़रूर इस पर अपना ले। जो बाहर कॉलोनी में ले रहे हो उससे कहीं ज़्यादा बेहतर है कि आप अपना सेक्टर में प्रॉपर्टी ले, क्योंकि इसमें आपको बैंक लोन की फैसिलिटी भी मिलेगी और दूसरी बहुत सारी फैसिलिटी मिलेगी। कल को आपका पैसा मरेगा नहीं। और ये मैं पूरा एक बार लेआउट आपको दोबारा से दिखा देता हूँ। सेक्टर नौ ग्यारह का जो हमारा लेआउट है, इसमें जितना आप वेस्ट साइड में या नॉर्थ में, मेन जो हमारा बीच वाला रोड आप देख रहे हैं, सौ फीट चौड़ा सड़क जो है, उसके आसपास जितना आते जाएंगे, जितना आप वेस्ट में चलते जाएंगे, आपके रेट्स उतने अप होते जाएंगे। और दूसरे इसके बारे में, रेट्स के बारे में मैं बताता हूँ कि आप एक बार है ना हमसे आके मिलिए और तब ही क्लियर होगा। कई लोग हमें फ़ोन पे पूछते हैं कि सर वहाँ क्या रेट है, वहाँ क्या रेट। देखिए ऐसे नहीं बता पाएंगे क्योंकि वो डिपेंड करता है कि आप कौन से plot plot की अवेलेबिलिटी के ऊपर डिपेंड करता है। जी हाँ, जब भी आप फ़ोन के ऊपर अगर हमसे पूछेंगे कि सर यहाँ क्या रेट है, तो हम थोड़ा सा आपको आइडिया ज़रूर दे सकते हैं, लेकिन पूर्ण रूप से अगर आप संतुष्ट होना चाहते हैं या आप पक्का मन बना रहे हैं प्रॉपर्टी लेने का या बेचने का, तो आप हमसे एक बार मिलिएगा। मिलके बैठ के बातचीत होती है, ना कि फ़ोन पे। ना तो हम पूरी बात बता पाते हैं आपको और ना ही आप पूरी बात समझ पाएंगे हमारी। तो इसलिए आप हमसे मिलिए और आप कभी भी आके हम इसके ऊपर डिस्कस कीजिए। इसके अलावा अगर आपने कोई भी प्रॉपर्टी बेचनी है तो उसके regarding भी हम वीडियो बना के अपलोड करते हैं, सो that कि आपको एक अच्छा कस्टमर और आपकी प्रॉपर्टी के अच्छे रेट्स आपको मिल सके। धन्यवाद, नमस्कार। जय।